नीचे करो, फिर से बोलते हैं। वीडियो रिकॉर्ड करना आसान काम नहीं है भैया, कितना रीशूट लगता है, बोल बोल तो गला में दर्द हो जाता है।
मेहनत बहुत लगती है सर।
फिर से करो नीचे, शुरू करते हैं फिल्म। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। हम हमेशा ऐसे स्टॉक की तलाश में रहते हैं जो बेस्ट रिटर्न दे, बट ये बेस्ट रिटर्न किस बेस पर देखें किसी को पता नहीं होता। आज हम स्टॉक का नाम भी बताएंगे, साथ में किस बेस पर देखें वो भी, और साथ में स्टॉक को क्या सिर्फ इस बेस पर लेना कितना सही है या कितना गलत है, यानी एक प्योर जैकपॉट वीडियो। वीडियो का लास्ट पार्ट बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। तो मैं mukul agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप कोई स्टॉक को 10 साल तक होल्ड नहीं करना चाहते हैं तो उसे 10 मिनट के लिए भी होल्ड करने के बारे में ना सोचें। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग आपको मार्केट की वोलेटिलिटी से बचाएगी और आपको कंपाउंडिंग के बेनिफिट देगी। तो I hope आपने अल्बर्ट आइंस्टीन का नाम सुना होगा। उन्होंने कहा था कंपाउंड इंटरेस्ट दुनिया का आठवां अजूबा है। जो इसे समझ गए पैसा कमाएंगे और जो नहीं समझे वो पैसा होते हुए भी पैसा नहीं कमा पाएंगे। तो हम पांच ऐसी कंपनी के बारे में बताएंगे जिनका रिटर्न सी ए जी आर यानी कि कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट पिछले 10 सालों में 50% से ऊपर है। अब आप कहेंगे ये क्या बला है, इससे क्या होगा? तो देखिए सी ए जी आर का फुल फॉर्म है कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट। ये बताता है आपके इन्वेस्टमेंट में एनुअल ग्रोथ कितनी है एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के दौरान। दूसरे शब्द में ये बताता है कि आपने कितना कमाया है अपने इन्वेस्टमेंट पे हर साल। ये एक बहुत अच्छा तरीका है ये पता करने का कि आपके इन्वेस्टमेंट वैल्यू में कितना राइज या कितना फॉल हुआ है। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। समझिए एक हज़ार रुपये एक स्टॉक में लगाए 5 साल के लिए, 5 साल के बाद उसकी वैल्यू 2000 हो गई, तो आपको क्या लगेगा मेरी इन्वेस्टमेंट डबल हो गई। लेकिन ये गलत है, ऐसे नहीं सोचते, क्योंकि ये आपको ये नहीं बता रहा है कि आपकी इन्वेस्टमेंट ने हर साल कितने की ग्रोथ की है। वहीं पर सी ए जी आर की हेल्प से ये पता चलता है कि आपकी इन्वेस्टमेंट ने आपको अप्रॉक्स 15% का रिटर्न दिया है हर साल। ध्यान रहे, इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी का शेयर प्राइस हर साल 15% बढ़ा है। हो सकता है स्टॉक प्राइस 4 साल पहले ना बढ़े हों और सडनली लास्ट ईयर में डबल हो गया, पर ऑन एन एवरेज हम ये कह सकते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट 15% के रेट से हर साल कंपाउंड हुई है। सी ए जी आर हम कैलकुलेटर से निकाल सकते हैं जो गूगल पर अवेलेबल है। कोई भी कंपनी जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है वो सालों से अपना कारोबार कर रही होती है। ऐसे में उस कंपनी ने हर साल किस दर से वास्तविक यानी कंपाउंडिंग लाभ कमाया है, ये जानने के लिए हमें सी ए जी आर का यूज करना होता है, जिससे ये पता चलता है कि कंपनी के लाभ का ग्रोथ रेट कैसा है। दूसरी तरफ किसी भी इन्वेस्टर के लिए ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसे अपने इन्वेस्टमेंट पर हर साल कंपाउंडिंग किस रेट से लाभ मिल रहा है, यानी रियल प्रॉफिट क्या है। तो आई होप आपको इसकी वैल्यू पता चल गई होगी जो आज तक आप मिस कर रहे थे। तो फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए, कुछ नया सीखने को मिला हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और बताएं कि कभी किसी भी स्टॉक को लेते समय क्या ये नज़रिया यूज़ किया था या नहीं किया था। और अब चलते हैं स्टॉक पर। उससे पहले Telegram हो गया है अब 2.0, यानी न्यूज़ के साथ चार्ट का तड़का। आप लोग न्यूज़ आता है दौड़ के बाय करते हो, बाद में वो गिर जाता है, फंस जाते हो। वहीं पर हम चार्ट के साथ आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि एक्चुअली में चार्ट क्या कह रहा है, जिससे दोनों का तड़का मिले तब आप बिंदास बाय करो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है ट्विटर और Telegram की, जुड़ जाइए और फायदा लेते रहिए। तो हम चलते हैं हमारे पहले स्टॉक पर जिसका नाम है Caplin Point Laboratories Limited. Health care यानी फार्मास्यूटिकल्स की कंपनी है। यहां पर मैं कुछ पॉइंट आपको सिखाने वाला हूं जिसको समझ के आपको बहुत हेल्प होने वाली है। तो सबसे पहले अगर हम इसका स्टॉक पी देखें तो 18.5 है, वहीं पर अगर इंडस्ट्री पी देखें तो 28.2 है, यानी स्टॉक कहीं ना कहीं महंगा हो चुका है। और जब हम पीजी रेशियो देखते हैं तो वो भी 0.72 है, यानी कहीं ना कहीं सस्ता है। अब हम बात करते हैं आरओसी और आरओई की, तो फुल्ली अट्रैक्टिव 30.3%, 23.7% काफ़ी अच्छा है। कंपनी पर डेट 2.13 करोड़ का है और फ्री कैश फ्लो 246 करोड़ का है, यानी कंपनी डेट फ्री है। वहीं पर अगर हम इनके होल्डिंग्स पे नज़र डालते हैं तो प्रमोटर होल्डिंग 68.89% की है और एफआईआई ने अपनी होल्डिंग्स को इसमें बढ़ाकर 2.07% किया है। तो एक अच्छा स्टॉक हर एक पैरामीटर पर खरा उतरता हुआ, यानी इस मार्केट की गिरावट में आप कहीं ना कहीं इस स्टॉक पर नज़र डाल सकते हैं। अब हम चलते हैं दूसरे शेयर की तरफ जिससे मैंने बहुत डिटेल में आप लोगों की कई बार दोस्ती कराई है और उस स्टॉक का नाम है बोरोसिल रिन्यूएबल्स लिमिटेड, जहां पे रिन्यूएबल्स कंपनी से रिलेट करती है। इनका पी 46.3 है, इंडस्ट्री पी 28.1 है, यानी स्टॉक कहीं ना कहीं महंगा है। पीईजी रेशियो भी 1.45 है, तो स्टॉक महंगा है। लेकिन जब इनके आरओसी और आरओई पे देखते हो तो 27.2% और 23.7% है, जो बहुत अच्छा है। डेट एक करोड़ का है, फ्री कैश फ्लो माइनस 200 करोड़ का है, यानी ये एक अच्छा साइन नहीं है। बट ये कंपनी खुद के ग्रोथ पे काम कर रही है, ये भूलिएगा मत, क्योंकि जब इस तरीके से चीज़ें होती है तो क्या कंपनी अपने ग्रोथ पे काम कर रही है या नहीं कर रही है वो देखना होता है। तो केपेक्स की प्लानिंग में कभी-कभी ऐसा होता है जिसपे क्लोजली वॉच करने की नीड होती है। वहां पर अगर प्रमोटर होल्डिंग देखते हैं तो 61.69% का है और एफआईआई ने अपनी पोजीशन को लगातार घटाते हुए 4.79% कर लिया है। उसके बाद हम अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं जिससे अगेन बहुत बार हमने दोस्ती कराई है। जिस तरीके से बोरोसिल ने हमेशा आप लोगों को बेहतरीन रिटर्न दिया है गिरावट में, वैसे ही इस शेयर का नाम है दीपक नाइट्राइट का। यहाँ पर इंडस्ट्री पी 24.7 है और स्टॉक पी 23.4, यानी स्टॉक थोड़ा सस्ता हुआ है क्योंकि पीजी रेशियो भी 0.27 का आ चुका है। यहाँ पर आरओसी और आरओई बहुत अच्छा है, 44.6%, 37.5%, जो एक बहुत ही अच्छा क्या गाइडलाइन देता है कि स्टॉक सही तरीके से काम कर रहा है और कमोडिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है। वहां पर जब आप इनके होल्डिंग्स पे जाओगे तो होल्डिंग्स में पाओगे टोटल प्रमोटर होल्डिंग 45.72% की है और वहां पर एफआईआई चूंकि माल लगातार बेच रहे हैं तो यहां पर भी आपको एफआईआई की बिकवाली दिख रही है जो 8.76% तक पहुंच चुकी है, यानी गिरावट हुई है। तो एक अगेन अच्छा शेयर जो आपको बहुत सस्ते में या इस गिरावट के मौके में आपको लग रहा है कि एक अच्छी दिशा में बढ़ रहा है, क्योंकि मेरा मानना है इस गिरावट में आपको स्टॉक एक सही दिशा में गिरता हुआ मिल रहा है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, अल्काइन एमीन्स केमिकल लिमिटेड की, स्पेशलिटी केमिकल की कंपनी है। वहां पर स्टॉक पी 58.2 है और इंडस्ट्री पी 24.7। बहुत महंगा शेयर है दोस्त, पीजी रेशियो भी 1.67% का है, लेकिन आरओसी और आरओई 33%, 25.2% का है। और यहां पर डेट 23 करोड़ का और फ्री कैश फ्लो माइनस 41.5 करोड़ का है। तो अब इनके अगर हम होल्डिंग्स पे जाते हैं तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग 72.03% की है। यहाँ पर एक चीज़ मैंने अभी तक नहीं बताई है कि 10 ईयर का रिटर्न सीएजीआर पर कितना है, वो मुझे लास्ट में बताना है, याद रखिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक पर। इस कंपनी से भी हमने आप लोगों की डिटेल में दोस्ती करा रखी है, जिसमें है टानला प्लेटफॉर्म। अब अगर हम टानला पे आते हैं तो स्टॉक पी 32.7, इंडस्ट्री पी 27.1, यानी स्टॉक अभी भी महंगा है क्योंकि पीजी रेशियो 0.49 है, बट यानी गिरावट हो रही है तो मौका है। आरओसी 58.6%, आरओई 48% का है। बहुत अच्छा आरओसी और आरओई है जो किसी भी कंपनी के लिए देखा जाता है। वहाँ पर जब हम इनकी प्रमोटर होल्डिंग देखते हैं तो प्रमोटर होल्डिंग लगातार बढ़ते हुए 43.74% है, यानी ये एक बहुत ही अच्छा साइन आता है। यहाँ पर अगर आप 10 ईयर का रिटर्न सीएजीआर पे देखते हैं तो कैपलिन पॉइंट का 61% का है, बोरोसिल रिन्यूएबल्स का 10 ईयर का 63% है, दीपक नाइट्राइट 65% है, अल्काइन अमीन 66% है और टानला प्लेटफॉर्म का 64% है। तो इस तरीके से ये लोग एक बहुत बेहतरीन रिटर्न दे रहे हैं। आपके पास कौन सा शेयर है? और ये जो नई नई टेक्निक मैं आपको सिखा रहा हूँ स्टॉक को जज करने की, क्या आप अपने पोर्टफोलियो में ये टेक्निक डाल के यूज़ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? क्योंकि वही तो फायदा होगा, तभी तो मेरी भाई वाली कोशिश सफल हो पाएगी। और वीडियो को फटाफट व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक पे शेयर कर दीजिए, जिससे पूरा इंडिया सीखे और कमाते रहे। Thank you so much.